नमस्कार, राशि चक्र में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूँ प्रवीण मिश्र। आइए जानते हैं आज का दिन आपका कैसा बीतेगा। सबसे पहले बात आज के पंचांग की। 8 मार्च 2024 दिन शुक्रवार, फाल्गुन मास चल रहा है, कृष्ण पक्ष है, त्रयोदशी तिथि रहेगी रात को नौ बजकर चौवन मिनट तक, फिर चतुर्दशी तिथि प्रारंभ हो जाएगी। श्रवण नक्षत्र रहेगा सुबह दस बजकर इकतालीस मिनट तक, फिर धनिष्ठा नक्षत्र शुरू हो जाएगा। चंद्रमा मकर राशि में रहेंगे रात को नौ बजकर बीस मिनट तक, फिर कुंभ राशि में प्रवेश कर जाएंगे। भगवान सूर्य पहले से ही कुंभ राशि में बैठे हुए हैं। आज अभिजीत मुहूर्त का समय होगा दोपहर बारह बजकर आठ मिनट से दोपहर बारह बजकर छप्पन मिनट तक। राहु काल का समय होगा सुबह ग्यारह बजकर चार मिनट से दोपहर बारह बजकर बत्तीस मिनट तक। दिशा शूल है पश्चिम दिशा। आज का दिन बहुत महत्वपूर्ण है। आज महाशिवरात्रि का पावन पर्व है। हर साल महाशिवरात्रि का पावन पर्व कृष्ण पक्ष की, फागुन मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी तिथि को मनाया जाता है। ऐसी मान्यता है कि सृष्टि का प्रारंभ इसी दिन से हुआ था। धर्म ग्रंथों में ऐसा वर्णन मिलता है कि महाशिवरात्रि के दिन ही भगवान शिव का माता पार्वती के साथ विवाह भी हुआ था। इसलिए महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव के साथ उनके परिवार भगवान गणेश, कार्तिकेय और माता पार्वती की पूजा का विधान है। महाशिवरात्रि के दिन भक्त भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए रुद्राभिषेक करते हैं, तो आप भी रुद्राभिषेक अवश्य करिएगा। साल में जो बारह महाशिवरात्रि बारह शिवरात्रियां आती हैं, उनमें से महाशिवरात्रि को सबसे महत्वपूर्ण माना जाता है। ऐसी मान्यता है, पौराणिक कथाओं में ऐसा वर्णन मिलता है कि रावण ने रुद्राभिषेक करके भगवान शिव को प्रसन्न किया था। तो यदि आप रुद्राभिषेक करना चाहते हैं तो आपको सामग्री बताते हैं क्या-क्या आप जो है अवश्य प्रयोग करें। देखिए, अगर विस्तार में करना चाहते हैं तो ज़्यादा सामग्री ले सकते हैं, लेकिन हम कुछ ज़रूरी सामग्री आपको बताने जा रहे हैं जो आप अवश्य प्रयोग करें। जैसे पवित्र जल, पानी में यानी जल में थोड़ा गंगा जल मिला लें तो वो पवित्र जल हो जाएगा। दूध, दही, शहद, बेलपत्र, भांग, धतूरा, भस्म, पान, सुपारी, फूल और फल, ये कुछ सामग्रियां हैं जो अवश्य आप रुद्राभिषेक के समय प्रयोग करें। अब आपको बताते हैं कि महाशिवरात्रि के दिन यदि आप भगवान भोलेनाथ का रुद्राभिषेक करते हैं तो कौन से 10 महालाभ आपको हो सकते हैं। पहला लाभ, महाशिवरात्रि के दिन भगवान शिव का रुद्राभिषेक करने से ग्रहों से संबंधित बाधाएं दूर होती हैं।
दूसरा, महाशिवरात्रि के दिन अगर भगवान भोलेनाथ का रुद्राभिषेक करेंगे तो मानसिक शांति मिलती है, मानसिक रोगों से राहत मिलती है। जिन लोगों को हेल्थ संबंधी कोई परेशानी है तो रुद्राभिषेक करने से सेहत में सुधार होता है, आपका स्वास्थ्य ठीक होता है। अगर किसी के पास घर नहीं है, घर खरीदना है, फ्लैट खरीदना है, गाड़ी खरीदना है, तो उस मनोकामना की पूर्ति के लिए भी आप भगवान भोलेनाथ का रुद्राभिषेक करें और मनोकामना का निवेदन करें। भगवान शिव का रुद्राभिषेक करने से समाज में मान प्रतिष्ठा की प्राप्ति भी होती है। जिन लोगों के पास नौकरी नहीं है, अगर वो रुद्राभिषेक करते हैं, भगवान भोलेनाथ से प्रार्थना करते हैं तो नौकरी मिलती है। जिन, जिन्हें व्यापार में सफलता चाहिए तो व्यापार में सफलता के लिए भगवान शिव से प्रार्थना कर सकते हैं। महाशिवरात्रि के दिन रुद्राभिषेक करने से मनोकामना जल्दी पूर्ण होती है। तो यदि आप चाहते हैं कि आपकी विशेष जल्दी पूरी हो तो महाशिवरात्रि के दिन अवश्य रुद्राभिषेक करें। जिन लोगों को अकाल मृत्यु का भय सताता है उन्हें भी महाशिवरात्रि के दिन अवश्य पूजन, रुद्राभिषेक भगवान शिव का करना चाहिए। इसके साथ ही अगर आपकी कुंडली में काल सर्प दोष है तो उसकी शांति के लिए भी आप महाशिवरात्रि के दिन रुद्राभिषेक कर सकते हैं। तो आप सबको महाशिवरात्रि के पावन पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। चलिए शुरू करते हैं आपका राशिफल। सबसे पहले बात मेष राशि की। आज हर काम सावधानी से करने का दिन है। उधार लेन देन से बचे, मन में नेगेटिव विचार ना पाले, रिश्तों को संभालने का समय है। सेहत का ध्यान रखें, अपना खान पान ठीक रखें। जो लोग बिजनेस करते हैं व्यापार में नुकसान हो सकता है, सावधान रहें। जरूरी टिप, धैर्य रखें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, भगवान शिव को जल अर्पित करें। वृष राशि, शिक्षा के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। परिवार में शुभ काम की योजना बनेगी। घर में धन का आगमन होगा। आपका सम्मान और बढ़ेगा। सुख शांति के लिए किए गए प्रयास सफल होंगे। जो लोग बिजनेस करते हैं व्यापार में कार्य बढ़ाने का समय है। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग सफेद। उपाय, ओम नमः शिवाय मंत्र का 108 बार जाप करें। मिथुन राशि, मन का तनाव दूर होगा। तेजी से काम करने का दिन है। यात्रा से लाभ के योग बन रहे हैं। करियर के क्षेत्र में स्थिति अनुकूल रहेगी। व्यापार को और वक्त देना होगा। जो लोग बिजनेस करते हैं उन्हें, उनके लिए धन आगमन के रास्ते बनेंगे। आपको अपने परिवार वालों के साथ वक्त बिताना होगा, उन्हें और टाइम देने की आवश्यकता है। जरूरी टिप, नेगेटिव विचारों से बचें। शुभ रंग पीला। उपाय, भगवान शिव को बेलपत्र अर्पित करें।
कर्क राशि, रुके हुए काम पूरे होंगे। कहीं दूर से कोई शुभ समाचार मिलेगा। वैवाहिक जीवन में सुख बढ़ेगा। सेहत को लेकर चिंता रहेगी। अपने आय और व्यय में संतुलन बनाकर रखना होगा। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार में स्थिति में सुधार होगा। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, भगवान शिव का दूध से अभिषेक करें। सिंह राशि, आपका सम्मान बढ़ेगा। धन लाभ के लिए प्रयास बढ़ाना होगा। करियर में तरक्की का योग है। परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। भावनाओं में बहकर फैसला करने से बचें। व्यापार में लाभ का योग आपके लिए बन रहा है। जरूरी टिप, गुस्से से बचें। शुभ रंग मरून। उपाय, भगवान शिव का गंगा जल से अभिषेक करें। कन्या राशि, भाग्य का साथ मिलेगा। करियर के क्षेत्र में सफलता प्राप्त होगी। आपकी नेतृत्व क्षमता और बढ़ेगी। कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी। रुके हुए काम फिर से शुरू होंगे। व्यापार से जुड़े आपके काम बनेंगे। जरूरी टिप, जल्दबाजी से बचें। शुभ रंग सुनहरा। उपाय, भगवान शिव को बेलपत्र अर्पित करें। तुला राशि, सुख सुविधाएं बढ़ेंगी। अपने खर्चों को कंट्रोल करें। लंबी दूरी की यात्रा आज ना करें। नई नौकरी के लिए प्रयास बढ़ाना होगा। अधूरे कार्य पूरे करने का समय है। व्यापार में नुकसान आज हो सकता है, सावधान रहें। जरूरी टिप, गुस्से से बचें। शुभ रंग गुलाबी। उपाय, भगवान शिव का दूध से अभिषेक करें। वृश्चिक राशि, मन की टेंशन दूर होगी। करियर के क्षेत्र में सफलता मिलेगी। शिक्षा से जुड़े लोगों को लाभ होगा। रिश्तेदारों से जो मतभेद हैं वो दूर होंगे। अनजान लोगों से कोई बड़ी डील करते समय बहुत सावधान रहें। जो लोग बिजनेस करते हैं, व्यापार में लाभ का योग बन रहा है। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग केसरिया। उपाय, भगवान शिव का शहद से अभिषेक करें। धनु राशि, करियर के क्षेत्र में स्थिति बेहतर होगी। आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा। सीनियर अधिकारी प्रसन्न रहेंगे। जीवन साथी से सुख मिलेगा। गाड़ी चलाते समय सावधानी बरतें। व्यापार में धन आगमन बढ़ेगा। जरूरी टिप, लड़ाई झगड़े से बचें। शुभ रंग पीला। उपाय, भगवान शिव का गंगा जल से अभिषेक करें।
मकर राशि, भाग्य का सपोर्ट मिलेगा। बेरोजगार लोगों को नौकरी प्राप्त होगी। शत्रुओं पर विजय मिलेगी। काम में आ रही रुकावटें दूर होंगी। अपनी सेहत पर, अपनी मेहनत पर भरोसा करें, लाभ होगा। व्यापार में धन की स्थिति बेहतर होगी। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग नीला। उपाय, भगवान शिव का दही से अभिषेक करें। कुंभ राशि, अचानक कोई खबर मिलेगी। वाहन सावधानी से चलाएं। करियर से संबंधित फैसला जल्दबाजी में ना करें। संतान को लेकर चिंता रहेगी। योजना बनाकर काम करना होगा। व्यापार में उधार लेन देन से नुकसान होगा। जरूरी टिप, ईगो से बचें। शुभ रंग क्रीम। उपाय, भगवान शिव का गंगा जल से अभिषेक करें। मीन राशि, कार्य क्षेत्र में सफलता मिलेगी। करियर के क्षेत्र में लाभ का योग है। परिवार में सुख बढ़ेगा। आपके काम की सराहना होगी। धन लाभ के लिए अपने प्रयास तेज करना होगा। व्यापार में लाभ की स्थिति बनेगी। जरूरी टिप, आलस्य से बचें। शुभ रंग पीला। उपाय, भगवान शिव का गंगा जल से अभिषेक करें। राशि चक्र में आज बस इतना ही। कल फिर होगी आपसे मुलाकात। जिन लोगों का आज जन्मदिन है उन्हें जन्मदिन की बहुत बहुत बधाई। आपका आने वाला साल बहुत शुभ हो। नमस्कार।
Astro Tak ऐप पर आपको मिलेगा भविष्य से जुड़े हर सवाल का जवाब। डाउनलोड कीजिए Astro Tak ऐप और चुटकी में जुड़िए इंडिया के बेस्ट एस्ट्रोलॉजर से।